नमस्कार मित्रो केंचो आज हम बात करने वाले हैकिंग के बारे में हालकि अक्सर हमने बहुत लोगों से सुना आया फिर बहुत लोग ऐसे इंटरेट पर दावे करते हैं कि आप हमाँ आपका गूगल आईडिया फेस्बूक आईडिया वहाँ पर डालो तो आपको होता है और जो यह हैकर्स होते हुए एक्जेक्लिक कैसे हैक करते हैं आपकी सिस्टेम या फिर कोई भी और सॉफ्ट्वर्स या फिर इंटरनेट को मेरा नाम है कुरूतिक आप देख रहे है टेक्निकल मोटा बाई हलो चालो करिए मित्रो सब से पहले हमँ बात कराएं के तो हमारे मोबैल एंडरॉड मोबैट हो पर अब को पर्मिशन्स मांगता है जैसे कि वो आपके कॉंटेक्ट को एक्सेस कर सकता है या फिर आपके कैमेरा को एक्सेस कर सकता है तो ऐसे जो अलाव या डीना है वैसा उप्शन्स मांगता है हम जब भी उसे अलाव करते हैं उसका मतलब होता ही है कि वह जो अप्लिकेशन है वह आपके वह पर्टिक्लर फॉंक्शन को यूज कर पाए अभी समझ लो फॉर एक्जांपल अगर आपने वाट्सेप को इंस्ट्रॉल किया तो वाट्सेप इंस्ट्रॉल करने के बात वह आपको कांटेक्स या कैमेरा वह सबकी पर्मीशन मानता है क्योंकि उसे फोटो खिचना होता है या फिर जो हमारे कांटेक्स होते है उसका उसको जरुवत पड़ती इसलिए वह दुनों के पर्मीशन मानता है तो वैसे हम जो इंट्रनेट पे महुत सार ऐसे अप्लिकेशन होते है जिसके थुरू आप हैकर्स जो होते है वह आपको हैट कर सकते है अभी फोटो एडिटिंग का टूल जो है वह आमने डाउनलोड किया फिर अप्लिकेशन हमने डाउनलोड के तो अभी फोटो एडिटिंग टूल जो है उसको कांटेक्स से क्या लेना देना लेकिन फिर भी वह क्या करता है वह आपके कांटेक्स जो है या फिर कोई आपकी इंटरनेट पे सेंड भी कर सकता है तो इसके थुरू हो सकती है दूसरा जो हमारे सॉफ़वेर या फिर एप्लिकेशन या फिर कोई हाडवर डिवास इसमें खामियाज जो होती है उसके मदद से हैकर जो है वह उसे हैट कर पाते है अभी यह जो वरनाबिल्टीज होती है उसमें कैसा होता ना आपको बदाब अभी समझ लो आपका कोई एक एप्लिके करते हैं Intellect Club उसमें information निकालने के ट्राइ करते हैं इसमें होता क्या है कि आपने एक्टेशन आपको ठागे करना पड़ता क्या है और वह फिर उसको थे हैकर निक्ञान कर पाते हैं कोई भी वाइप कर सकते हैं या फिर यह जो एप्लिकेशन उसके अंदर आप अपना जीमेल एडी या गूगल एडी डाल दो उसके थुरू आपको डारेक्ट पासवल मिल जाएगा तो अभी थोड़ा सा एक लॉजिक तिंकिंग करें अगर हम तो यह फिर फेस्बूक या फिर डिफरेंट टाइप के सिच्वेशन के हिसाब से हैकर्स को हैक करना होता है कि एक्जेक्ली वह टाइम पे हो कौन सा पेलोड जो काम करेगा या फिर जो एक्स्प्लाइट या फिर यह डालने से तुम किसी को भी हैक कर सकते हो तो यह सब चीज जो होती हो 90 परसंट गलत होती ह हाँ अभी एक वाइफाई का जो एक अप्लिकेशन से बहुत सारे अप्लिकेशन है वैसे तो जिसमें डब्लूपीएस पीन के थुरू आपको वाइफाइट करके देते हैं तो हाँ उसमें 80 परसंट चीज सची है क्योंकि वह जो एप्लिकेशन हो करता क्या है वह आपके रा रहता है राउटर के अंदर डालने की तो कोई एकाज पीन अगर एकसेप्ट हो गए तो आप उस राउटर पर डारक्ली कर सकते हैं तो मतलब वह थोड़ा सा लेजीमेट है लेकिन अभी यह जो राउटर फर्म से मलब यह पीपी लिंक है इंग लोग ने क्या किया वह जो ड लेकिन ऐसे बहुत कम एप्लिकेशन होंगे जिसमें यह हैकिंग जो हो सकता है तो मेरी माने तो आपको एक सिंपल सी बात बने तो है जो है वह कभी को एप्लिकेशन यह कभी को वेबसाइट के अंदर आपकी इंफॉमेशन डालने से आपको अगर कोई पासवर्ट दे जाता तो पीर वह गलत होती है क्योंकि एकल इतना इजी होता ही तो आज बीडी वन जाता है तो उम्मीद करते हो कि आपको है किया होता है तूसके बारे में आपको फ्री अस्यवर्णी बनाते रहता है इतना ही आउज है